hello friends, आपका बहुत बहुत welcome है मेरे YouTube channel pink she पर। दोस्तों, मेरा channel Monetized हो गया, वो भी सिर्फ दो दिन में। आजकल की सिचुएशन को देखते हुए ऐसा समझा जा रहा था कि channel Monetized होने में काफ़ी समय लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। मेरा चैनल सिर्फ दो दिन में मोनेटाइज हो गया था। मेरा चैनल लगभग आठ दिन पहले ही मोनेटाइज हो गया था, लेकिन ये वीडियो मैं आपके साथ अब शेयर कर रही हूँ क्योंकि अगर आपका चैनल जब नया नया मोनेटाइज होता है तो उस समय आपके चैनल पे इनवैलिड एक्टिविटीज़ का काफ़ी डर रहता है। मोनेटाइजेशन के बाद आपके चैनल पे अर्निंग शुरू हो जाती है। अगर आप उसी समय इस बात को पब्लिक करते हैं कि आपका channel Monetized हो गया है तो हो सकता है कि कुछ लोग आपके वीडियो पे जाएं ये देखने के लिए कि उन पे ऐड आ रहा है या नहीं आ रहा है। हालांकि इसमें उनकी कोई गलती नहीं है, लेकिन इससे हमको प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि इनवैलिड एक्टिविटीज़ हो सकती हैं, सी टी आर हाई हो सकता है और इनवैलिड क्लिक्स भी हो सकते हैं। चैनल नौ जून को रिव्यू में चला गया था और दस तारीख की रात में मुझे मेल आया कि आपका जो चैनल है वो यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम में एक्सेप्ट हो चुका है। इस तरह से मेरे चैनल को मोनेटाइज होने में लगभग अड़तालीस आवर्स ही हार्डली लगे होंगे। अगर आपके चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम पूरा हो चुका है और आपका चैनल रिव्यू में है, तो ये तो किसी के लिए खुशी की बात हो सकती है, लेकिन ये मेरे लिए बहुत ही टेंशन भरी बात थी। जब तक मेरा चैनल दो दिन तक रिव्यू में रहा था मुझे बहुत ही टेंशन रही थी। अब मैं बताती हूँ कि हुआ क्या था। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है, अगर आप नए यूट्यूबर हैं या फिर आप कभी चैनल अपना यूट्यूब बनाना चाहते हैं तो आपके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। जब आपके चैनल पे चार हज़ार घंटे पूरे हो जाते हैं उसके बाद आपको अपने चैनल का monetization इनेबल करना पड़ता है, गूगल एडसेंस अकाउंट को क्रिएट करना पड़ता है, उसके बाद आपका चैनल रिव्यू में जाता है। लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं था। जब मैं अपने चैनल का monetization इनेबल करने के लिए गई तो मैंने देखा कि मेरा चैनल ऑटोमेटिक monetization के लिए अप्लाई हो गया है, गूगल एडसेंस सक्सेसफुली क्रिएट दिखा रहा है, चैनल रिव्यू में है। तो मेरे लिए टेंशन की बात ये थी कि ना तो मैंने monetization की अप्लाई किया था और ना ही मैंने गूगल एडसेंस क्रिएट किया था, तो मेरे अकाउंट क्रिएट अपने आप कैसे हो गया? या मुझे लगा कि मेरा चैनल किसी ने हैक कर लिया है, किसी ने गूगल एडसेंस अकाउंट को क्रिएट कर लिया है और जब चैनल का monetization ऑन हो जाएगा के बाद में वो email id को चेंज कर देगा, चैनल का नाम बदल देगा। इस तरह की चीज़ें मेरे दिमाग में चल रही थी जो कि बहुत ही टेंशन भरी थी। मैं लगभग आठ नौ महीने से अपने चैनल पे वीडियो अपलोड कर रही हूँ और आपको एक दिन पता चले कि इतनी मेहनत करने के बाद में आपका चैनल किसी ने हैक कर लिया है, कैसा लगेगा। मैंने इसके लिए कुछ यूट्यूबर जो टेक्निकल यूट्यूबर हैं उनको कमेंट करके, किसी को मेल करके और किसी को ट्विटर पे मैंने मैसेज करके पूछा इस प्रॉब्लम के बारे में कि मैंने तो अकाउंट क्रिएट ही नहीं किया एडसेंस और ना ही मैंने monetization के लिए इनेबल किया, तो ये ऑटोमेटिक कैसे हो गया, क्या ये नई पॉलिसी है यूट्यूब की या फिर ये सब नॉर्मल है। लेकिन मुझे वहाँ किसी ने कोई रिप्लाई ही नहीं दिया। फिर मैंने टीम यूट्यूब को ट्विटर पे जाके टैग करके मैसेज किया, अपनी प्रॉब्लम को बताया कि मेरा इस तरह से चैनल अपने आप को monetization में चला गया है और एडसेंस क्रिएट अपने आप हो गया, क्या ये नॉर्मल है, क्या है। तो उन्होंने मुझे थोड़ी देर में रिप्लाई कर दिया कि आपका चैनल हमने देखा, वो अभी अंडर रिव्यू में है, लगभग एक महीना लग जाएगा। तो कम से कम उन्होंने एटलीस्ट मुझे रिप्लाई तो किया।
लेकिन प्रॉब्लम सेम वही थी। तो मैं दो दिन यही सोचती रही कि मेरा चैनल किसी ने हैक कर लिया है, किसी ने एडसेंस क्रिएट कर लिया है और मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। उसके बाद में जब मुझे मेल मिला था बारह एक बजे, तब मैंने नहीं देखा था, मैंने अगली सुबह उसको चेक किया था तो मुझे बताया गया कि आपका चैनल अप्रूव हो चुका है। तो और मैंने वाई टी स्टूडियो में देखा तो मेरे सभी वीडियो के नीचे डॉलर का साइन आ रहा था, तो ये देख के खुशी तो हुई, लेकिन प्रॉब्लम वही थी कि गूगल एडसेंस अकाउंट क्रिएट कैसे हो गया है, किसने किया है। उसके बाद मैंने एक और टेक्निकल यूट्यूबर से कमेंट करके पूछा कि मेरा गूगल एडसेंस अकाउंट अपने आप क्रिएट कैसे हो सकता है या किसी ने किया है तो मैं उसको कैसे देखूं। तो उसके बाद उन्होंने मुझे रिप्लाई किया कि हो सकता है कि आपने जब अपना चैनल क्रिएट किया हो उसी वक्त गलती से अपना एडसेंस अकाउंट क्रिएट कर दिया हो और ये बात आपको पता ही ना हो, क्योंकि आपके पास जिस जो जो इन्फॉर्मेशन आती जाती है भरने के लिए आप उसको भरते जाते हो और आपको पता ही नहीं चलता है कि आप एडसेंस अकाउंट क्रिएट कर रहे हो और मोनेटाइजेशन के लिए उसी वक्त आप अप्लाई भी कर रहे हो। उन्होंने बताया कि अगर आपका एडसेंस तभी क्रिएट हो चुका है तो जिस email id से आपने अपना चैनल क्रिएट किया था उसी email id से आप जाके क्रोम पे साइन इन कीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका अगर अकाउंट पहले से क्रिएट हो चुका है तो वो निकल के आ जाएगा। उसके बाद मैंने वैसा ही किया तो देखा तो मेरा अकाउंट ऑलरेडी वहाँ पे बना हुआ है और उसमें जो इन्फॉर्मेशन पहले मैंने कभी दी थी वो सभी भरी हुई हैं। तो उन यूट्यूबर की वजह से मुझे काफ़ी हेल्प मिली। उनका चैनल का नाम शायद टेक्निकल अनलॉक करके कुछ है, मुझे ठीक से अभी पता याद नहीं है। मैंने अपना पहला वीडियो सितंबर 2019 में अपलोड किया था और मैंने चैनल जून 2019 में क्रिएट किया था। तो फ्यूचर में अगर आपके साथ ऐसा कभी हो कि आपका चैनल ऑटोमेटिक ही रिव्यू में चला जाए, AdSense account automatic successfully create दिखा रहा हो, तो आपको टेंशन लेने की मेरी तरह बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कि हो सकता है आपने चैनल क्रिएट करते वक्त ही अपना एडसेंस अकाउंट भी क्रिएट कर लिया हो। अगर आप यूट्यूबर हैं और आपका चैनल अभी तक मोनेटाइज नहीं हुआ है तो इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं आपके लिए लेके आती रहती हूँ ब्यूटी फैशन डीआईवाई से जुड़े हुए वीडियो। तो मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।